आज 28 जून को भारत अपने एक बुद्पूर्व प्रधान मंतरी को स्रधाजली दे रहा है जिनोंने एक नाजुग दौर में देश का नेतुरत्व किया हमारी ये पूर्व प्रधान मंतरी स्री पीवी नरसे राव जी की आज जन्म शताब्दी वर्ष की शुरुवात का दीन है जब हम पीवी नरसे राव जी के बारे में बात करते हैं तो स्वाभायू की रूप से राजनेता के रूप में उनकी शबी हमारे सामने उभरती है लेकिन ये भी सचाई है तो अनेक भाषाओं को जानते थे भारतिये विदेशी भाषाएं बोल लेते थे वे एक और भारत जात्य साइत्य और विज्ञान का भी ज्ञान था वे भारत के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक थे लेकिन उनके जीवन का एक और पहलू भी है और वो लिखनी है हमें जानना भी चाहिए सात्यों नरसे महराव जी अपनी किशोर आवस्ता में ही स्वतंत्रता अंदोलन में सामील हो गए थे जब हैदराबाद के निजाम ने बंदे मातरम गाने की अनुमती देने से निकार कर दिया था तब उनके खलाब आंदोलन में उन्होंने भी सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था उस समय उनकी उम्र सिर्फ सत्रा सार थी छोटी उम्र से ही स्रीमान नर्सिम राव जी की त्यास को भी बहुत अच्छी तरह समझते थे। बहुती साधान प्रुष्ट भुमी से उटकर उनका आगे बढ़ना, सिक्षा पर उनका जोड, सिखने की उनकी प्रभुती और इन सब के साथ उनकी नेतरुत्व शमता, सब कुछ मरनी है। मेरा आग्रह है कि नर्थमा राव जी के जन्मुश्ताब्दी वर्ष में आम सभी लोग उनके जीवन और विचारों के भारे में ज्यादा से ज्यादा जानने का प्रयास करें।